विदिसा के ग्राम रुसली में मनोज पूत्र छुटेलाल लोधी की द्वारा मंदर के पास इस्कूल के रास्ते में खुलेया मवैथ शराब बेची जा रही है जिसे गाउं की माताएं वंबहने बेटिया सुरक्षित नहीं है शराबियों के आतंक से आम जंता भी सुरक्षित नहीं है शराबी शराब पी कर गाउं में रोज लडाई छकड़े गाली के लौज करते हैं गाउं में चोरी की घटनाय बढ़ रही है अवैश शराब विक्री की शिकायत पूर्व कलेक्टर मोहदय की समख शुकी गए थी जिसमें शराब ठेकेदा द्वारा शराब की बेटिया मनोज लोदी के घर पर उताने का वीडियो उपलब्ध है लेकिन आज दिनाग तक अवैश शराब की बिक्री बंद नहीं हुई है मनोज लोदी के अवैश शराब की बिक्री ततकाल बंद करवाने की इक्रपा करें ताकि भविस्य में ग्रामे कोई अप्रिय घटना घटित ना हो सारे मामले को लेकर वी दिशा साप और सेंट कलेक्टर को क्या पंसौपा अब दीपवली आने वाली है लोग दारू के लिए कुछ भी करने को तैयार होते हैं हम चाहते हैं कि अबेस दारू ना बेके ठेके पिबेके अच्छी बात है सरकार को खायदा होता लेकिन गाउं-गाउं में गली-गली महले महले में दारू बिक रही है इसको बंद कराना चाहिए सरकार को मैं हमारी जो भाजपा की सरकार मोहन यादव जी की उन से निविधन करूंगी कि विधी शाजिले में आज जो गाउं-गाउं में सराफ पकड़ी जा रही है गलत काम हो रहा है इसलिए हम सब महिला है और हम सब चाहते हैं कि अबेस दारू बंद होना चाहिए बारती है हरवाद मैं गराम रोसली ये दारू बेक रही हमारे गाउं में तो बच्चे स्कूल है बगल में मंदिर है तो बच्चे भी पढ़ने जाते हैं सराभी बेटे रहते हैं तो परेशान होते हैं बच्चे लड़कियां का भी डल लगता है बंद हो जाए ये मनो जो द भाई साब बिजनेस तो आपने खोल लिया पर बिजनेस को बढ़ाने के लिए कुछ तो करना होगा अब पुराने तौर तरीके भूल जाईए जमाना बिलकुल बदल गया है आप घर बैठे अपने स्कूल, कॉलिज, कोचिंग इंस्सिट्यूट, हॉस्पिटल, क्लिनिक, र चाते हैं तो हम से संपर करें, हम देंगे आपको बिलकुल बड़िया समाधान